इस वीडियो में हम पार्ट बारह के मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन नई पेपर स्टाइल के अनुसार विभाग ए से लेकर के विभाग ई तक के सभी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन और टॉप ट्रेंडिंग क्वेश्चनों का अध्ययन करेंगे। सभी असाइनमेंटों में से हम अध्ययन करके हमने ये चुना हुआ है। अगला देखते हैं, यहाँ पर हमारे पास है पार्ट बारह व्यावसायिक पर्यावरण विभाग ए। पहला क्वेश्चन है, नीचे में से कौन सी आर्थिक पद्धति में मुक्त बाजार देखने को मिलता है? ऑप्शन ए समाजवादी, ऑप्शन बी पूंजीवादी, ऑप्शन सी मिश्र अर्थतंत्र, ऑप्शन डी साम्यवादी। इसका आंसर आता है ऑप्शन बी आता है, पूंजीवादी आएगा। तीसरा दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, जिस आर्थिक पद्धति में उत्पादकों का आर्थिक प्रवृत्ति के संदर्भ में सभी निर्णयों को लेने का अधिकार है वह अर्थात खाली जगह। ऑप्शन ए समाजवादी, ऑप्शन बी मिश्र अर्थतंत्र, ऑप्शन सी पूंजीवादी, ऑप्शन डी साम्यवादी। इसका आंसर क्या आता है? ऑप्शन सी आता है, पूंजीवादी। तीसरा प्रश्न देखते हैं, सार्वजनिक साहसों की मालिकी तथा संचालन का स्वामित्व निजी क्षेत्र की इकाइयों को सौंपने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए उदारीकरण, ऑप्शन बी नवीनीकरण, ऑप्शन सी निजीकरण, ऑप्शन डी विलीनीकरण। इसका आंसर है ऑप्शन सी निजीकरण। चौथा देखते हैं, समग्र विश्व के व्यवसाय उद्योगों का विकास हो उसके लिए विश्व स्तर पर किसकी रचना की गई है? Option A FEMA, option B FERA, option C W T O, option C D G A double T. इसका क्या आएगा आंसर? ऑप्शन सी आता है डब्ल्यू टी ओ। पांचवा देखते हैं, सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयाँ अपनी पूंजी का कुछ हिस्सा सार्वजनिक जनता को खरीदने का ऑफर करे तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए पूंजीकरण, ऑप्शन बी पूंजी निवेश, ऑप्शन सी भागीदार, ऑप्शन डी संयोजन। तो इसका आंसर आता है ऑप्शन बी पूंजी निवेश। आप इस प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अभी हमने बीए का बनाया है, जल्दी ही हम इको का, बीए का, अकाउंट का, स्टेट का, सब विषयों का बनाने वाले हैं। अगर आप सपोर्ट करते हो, लाइक शेयर भी करते रहते हो। Hindi medium का एकमात्र चैनल है जो आपके लिए सपोर्ट में खड़ा है, इसलिए आप भी सपोर्ट करते रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें। चलिए आगे देखते हैं। छठा है, औद्योगिक विकास तथा नियमन अधिनियम किस वर्ष में अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनसत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी। तो ये इसका ऑप्शन क्या आ सकता है? ऑप्शन ए आएगा, उन्नीस सौ इक्यावन आता है।
सातवां क्वेश्चन देखते हैं, आवश्यक चीज वस्तुओं का अधिनियम कौन से वर्ष में अस्तित्व में आया है? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनसत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन। आठवां है, ट्रेडमार्क अधिनियम कौन से वर्ष में अस्तित्व में आया है? उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी। तो इसका ऑप्शन सी आता है उन्नीस सौ छियानवे। अगला देखते हैं, बॉट और माप अधिनियम धारा कौन से वर्ष में अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी। इसका ऑप्शन सी आता है उन्नीस सौ छिहत्तर। दसवां है, ग्राहक सुरक्षा अधिनियम कौन से वर्ष में अस्तित्व में आया था? जुलाई 2022 में पूछा गया है। पहले इसमें से पूछे नहीं जा सक जाते थे, इसलिए अब पूछे जाने लगे हैं नए पेपर स्टाइल के अनुसार। यहाँ पर ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनसत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी। इसका आंसर क्या आता है? ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी आता है। ग्यारहवां प्रश्न है, भारत में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण का प्रारंभ कौन से वर्ष में हुआ था? जुलाई 2022 में पूछा गया है। ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन बी सी दो हज़ार एक, ऑप्शन डी दो हज़ार ग्यारह। तो कब हुआ था? इसमें ऑप्शन इसका ऑप्शन आता है बी उन्नीस सौ इक्यानवे। बारहवां है भारतीय मुद्रा, बारहवां है भारतीय मुद्रा रुपए को कौन सी संज्ञा दी गई है? ऑप्शन ए इस तरह से दिया गया है, ऑप्शन बी इस तरह से या इस तरह से या इस तरह से। तो इसका सी ऑप्शन आएगा, इस तरह से संज्ञा दी गई है। तेरहवां देखते हैं हम लोग यहाँ पर, विदेशी मुद्रा के लिए भारत में वर्तमान में कौन सा कानून अस्तित्व में है? 2024 में पूछा गया क्वेश्चन है, मतलब 2024 से ये नए पेपर स्टाइल के अनुसार इस तरह से पूछा जाने लगा है। फेमा, ऑप्शन बी फेसा और फे, फेसा यानी कि यहाँ पर और फेरा। तो क्या आ सकता है? ऑप्शन ए आता है फेमा। ओके, चौदहवां देखते हैं, निम्न में से कौन सा लाभ निजीकरण का नहीं है? ऑप्शन ए कार्यक्षमता में वृद्धि, ऑप्शन बी राजकीय हस्तक्षेप का अभाव, ऑप्शन सी कर्मचारियों का शोषण, ऑप्शन डी आधुनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग। ऑप्शन सी इसका आंसर आता है कर्मचारियों का शोषण। पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, निम्न विकल्पों में से कौन सा लाभ निजीकरण का है? ऑप्शन ए उच्च संचालकों द्वारा सस्ता का दुरुपयोग, सत्ता का दुरुपयोग, ऑप्शन बी आय तथा संपत्ति का असमान विभाजन, ऑप्शन सी ग्राहकों का शोषण, ऑप्शन डी गुणवत्ता युक्त वस्तु या सेवा का उत्पादन। इसका आंसर आता है ऑप्शन डी गुणवत्ता युक्त वस्तु या सेवा का उत्पादन। विभाग भी हम लोग देखते हैं।
विभाग बी में देखते हैं व्यवसायिक पर्यावरण के तत्वों को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया है। उत्तर है व्यवसायिक पर्यावरण के तत्वों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, एक आंतरिक तत्व, दूसरा है बाह्य तत्व। दूसरा है विदेशी मुद्रा के लिए भारत में वर्तमान में कौन सा कानून अस्तित्व में है? जुलाई 2018 में पूछा गया है, फेमा। तीसरा है व्यवसायिक पर्यावरण के साथ जुड़े हुए तत्वों के मात्र नाम दीजिए, मार्च 2020 में पूछा गया है। उत्तर है व्यवसायिक पर्यावरण के साथ जुड़े हुए तत्व निम्न हैं, एक है आंतरिक तत्व, दूसरा बाह्य तत्व। बाह्य तत्व में आते हैं आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, टेक्नोलॉजी, राजकीय और कानूनी। चौथा है वैश्वीकरण का अर्थ लिखो। जब उत्तर है जब कोई भी देश विदेशी कंपनियों को अपने देश में व्यवसाय करने की अनुमति दे तथा अपने देश की कंपनियों को विदेश विदेशी में व्यवसाय करने को विदेशों में विदेशों में व्यवसाय करने की अनुमति दे तो उसे वैश्वीकरण कहते हैं। पांचवा है प्रति व्यक्ति आय में कब वृद्धि हो सकती है? मार्च 2022 और जुलाई 2022 में पूछा गया क्वेश्चन है। जिस प्रमाण में यदि आय बढ़ती हो उसी प्रमाण में यदि जनसंख्या ना बढ़े, अर्थात आय बढ़ने का दर जनसंख्या वृद्धि दर से अधिक हो तो प्रति व्यक्ति आय बढ़ती है। यहाँ पर देखते हैं छठा, विदेशी मुद्रा के लिए भारत में वर्तमान में कौन सा अधिनियम अस्तित्व में है? जुलाई 2018 में पूछा गया है। उत्तर विदेशी मुद्रा के लिए भारत में वर्तमान में विनिमय संचालन अधिनियम foreign exchange management act FEMA अस्तित्व में है। सातवां है व्यवसायिक पर्यावरण के साथ जुड़े हुए समूह को मात्र नाम दीजिए, मार्च 2020 में पूछा गया। उत्तर है ग्राहकों, अधिकार, कर्मचारियों, प्रतिस्पर्धी, माल के पूर्तिकर्ताओं वगैरह का समावेश भी व्यवसायिक पर्यावरण में होता है। आठवां है वित्तीय नीति में किन बातों का समावेश होता है? उत्तर है वित्तीय नीति में ब्याज की दरों में परिवर्तन, मुद्रास्फीति की दर, साख सर्जन, साख उपलब्धता इत्यादि का समावेश होता है। व्यवसायिक पर्यावरण के आंतरिक तत्वों के मात्र नाम लिखिए। उत्तर है व्यवसायिक उद्देश्य और कर्मचारी और तीसरा है संचालकीय ढांचा। दसवां है राजकोषीय नीति किन बातों से जुड़ी हुई है? उत्तर है राजकोषीय नीति कर के ढांचे तथा सरकारी खर्च के साथ जुड़ी हुई है। ग्यारहवां है सांस्कृतिक तत्वों में किन किन तत्वों का समावेश होता है? उत्तर है सांस्कृतिक तत्वों में परंपरा, रीति रिवाज, रहन सहन की मान्यताएं, आदत इत्यादि का समावेश होता है। बारहवां है निम्न के विस्तृत रूप लिखो। FEMA foreign exchange management act अगस्त में पूछा गया था। एम आर टी पी यानी monopolicy policy and restrictive trade practice, FERA foreign exchange regulation act, G S T good and service tax. पांचवा है डब्ल्यू टी ओ, बरोबर डब्ल्यू टी ओ तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन विश्व व्यापार संगठन, G A double T general agreement on trade of traffic.
तो विभाग सी में आप ध्यान रखना, अगर 2025 में परीक्षा दे रहे हैं तो 2019, 2021, 2023 ये प्रश्न पूछे गए हैं, उन्हीं को आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद करने हैं, जिससे वही वो आपके लिए मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन होंगे। ओके, यहाँ पर है व्यावसायिक पर्यावरण का निरंतर अभ्यास क्यों आवश्यक है, मार्च 2024 में पूछा गया है। निजीकरण के चार सकारात्मक स्पष्ट सकारात्मक प्रभाव स्पष्ट कीजिए, मार्च 2024 में पूछा गया है। पहले बहुत कम पूछे जाते थे, इसलिए अब ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। दो क्वेश्चन आएंगे, इस तरह से आपको पता पड़ता है। तीसरा है व्यावसायिक पर्यावरण के सामाजिक तत्वों के विषय में बताइए, मार्च 2022 और 23 में, इसको ज़रूर याद करना है आपको। व्यावसायिक पर्यावरण के राजकीय तत्वों से आप क्या समझते हैं, इसको भी आपको याद करना है, दोनों क्वेश्चन। पांचवा, व्यावसायिक पर्यावरण को असर करते गए सांस्कृतिक परिबलों को बताओ, मार्च 2018 में पूछा गया है। उदारीकरण का अर्थ समझाइए, इसको आपको ज़रूर याद करना है। निजीकरण अर्थात क्या, इसको भी आपको याद करना है। निजीकरण का अर्थ लिखो, इस तरह से भी पूछा जाता है। आठवां है निजीकरण के कोई चार सकारात्मक नकारात्मक असर बताओ। नौवां है जीएसटी का विस्तृत रूप लिखो। दसवां है राजकोषीय नीति किन बातों से जुड़ी हुई है, मार्च दो हज़ार बीस में पूछा गया है। ग्यारहवां प्रति व्यक्ति आय में किन बातों का समावेश होता है, मार्च 2020 में पूछा गया है। बारहवां है डब्ल्यू टी ओ का विस्तृत रूप लिखो, मार्च 2019 में पूछा गया है। तेरहवां है वैश्वीकरण के सकारात्मक असरों को बताइए, मार्च 2019 में पूछा गया है, इसको आपको जरूर याद करना है। व्यावसायिक पर्यावरण का अर्थ बताकर उसको प्रभावित करने वाले तत्वों की सूची बनाइए, अथवा तो इस तरह से पूछा जाता है व्यावसायिक पर्यावरण में किन तत्वों का समावेश होता है, जुलाई 2018 में पूछा गया है। इस तरह से याद पूछा जाता है। अथवा तो व्यावसायिक पर्यावरण को असर करने वाले बाह्य तत्वों के नाम बताओ, ये 2019 में पूछा गया है, इसको अब अवश्य से याद कर लेना है। आगे देखते हैं विभाग डी। तो विभाग डी में देखते हैं व्यावसायिक पर्यावरण का अर्थ समझाकर उसका महत्व स्पष्ट कीजिए, मार्च 2018 और 19 में पूछा गया क्वेश्चन है। दूसरा है व्यावसायिक पर्यावरण को प्रभावित करने वाले तत्वों का अर्थ बताकर उस विषय में विस्तार से जानकारी दीजिए, अथवा इसको ऐसे पूछा जाता है व्यावसायिक पर्यावरण को प्रभावित करने वाले सामाजिक तत्वों को लिखो, जुलाई 2019 में पूछा गया है। तीसरा है उदारीकरण अर्थात क्या, उदारीकरण के फलस्वरूप भारत में कौन से कदम लिए गए हैं, मार्च 2024 में पूछा गया अथवा तो इसको ऐसे पूछा जा सकता है उदारीकरण का अर्थ बताकर उसके चार असरों को बताइए। चौथा है निजीकरण का सकारात्मक असर बताओ, मार्च 2020 और 22 में पूछा गया है। निजीकरण की नकारात्मक असर बताओ, दो हज़ार अगस्त 2020 में पूछा गया है। छठा है वैश्वीकरण का अर्थ देकर उसके चार नकारात्मक असर बताओ, जुलाई 2018 और 19 में पूछा गया है। सातवां है वैश्वीकरण की सकारात्मक असर बताओ, मार्च 2018 में पूछा गया है। आठवां है व्यावसायिक पर्यावरण को प्रभावित करने वाले तत्वों को समझाओ, मार्च 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है।
तो विभाग ई में से इसमें से आपको एक भी नहीं मिलेगा, ध्यान रखना है आपको। विभाग बी और डी के क्वेश्चन शायद आपको देखने को ना मिले। कौन कौन से विभाग बी और ई आपको इसमें से पार्ट में से नहीं मिलेंगे। इस तरह से ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो पूरा अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।